एक गाउ में दो चचेरी बहने रहती थी, दोनों बहनों का घर अगल बगल में ही था, सोनम बड़ी थी और काफी खुबचूरत भी थी, लेकिन निलम छोटी थी और वो दिखने में बिलकुल खुबचूरत नहीं थी, वो दिखने में बहुत मोटी और काली थी, सब ही लोग उसका खूब मजाग बनाते थे और बच्चे उसे काली भैंस कहकर चढ़ाते थे। एक दिन सोनम स्कूल जाने के लिए अपना बैग लेकर बाहर निकली। तभी नीलम ने उसे रोकते हुए कहा। सोनम, मेरी बहन, चलो, मैं भी तुमारे साथ स्कूल चलती हूँ। तु पागल हो गई है क्या, शलट मेरे रास्ते से, तुझे पता भी है, तु दिखने में कितनी बेकार है, एक तो मोटी उपर से काली, ची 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 और मैं इतनी खूबसूरत, अगर मैं तुझे अपने साथ स्कूल लेकर जाओंगी, तो कही तरह सर मुझ पर पढ़ने बोलती है, वो तो ये भी कहती है, कि तु चांद है, इसका मतलब कि हम तुझे चांद कह दे, ये तो चांद के बेजती होगी, नीलम वहां से रोते हुए, अकेले ही स्कूल चली गई, जब वो क्लास में पहुँची, तो उसने देखा कि सभी बच्चे आपस में एक दूसरे को गुड मॉनिंग विश कर रहे हैं, लेकिन नीलम को सबने इग्नोर कर दिया, थोड़ी दिर बाद सोनम नीलम से कहती है, देखा तु ना नीलम, तेरे मम्मे कहती है ना, कि तु बहुत खुब सूरत है, मिलकुल शांद की तरह, क्लास में किसी बच्चे ने तरसे बात तक नहीं की, नीलम उदास होकर क्लास में सबसे पीछे जाकर बैठ गई, उसके बाद काफी दिनों तक रोजाना ऐसे ही चलता रहा, एक बार की बात है, महले में एक जगह बड़े पाटी थी, उस बड़े पाटी से सोनम के लिए बुलावा आया, सोनम बहुत अच्चे से तैया होकर बड़े पाटी में जाने लगी, नीलम भी उसे जाते हुए देख रही थी, सोनम मुझे भी अपने साथ ले चलो, तुझे बुलाया है किसी ने, नहीं, लेकिन मैं तुम्हारी बेहन होना, तुम मुझे ले चलो, तुझे खुद तो कोई बुलाता नहीं है, क्योंकि त सोनम नीलम का मजाग बना कर वहां से चली गई, इसी तरह सोनम बड़े पाटी और बच्चों के साथ खेलने में व्यस्त रहती थी, लेकिन नीलम के साथ कोई खेलता ही नहीं था, तो वो अपना खाली समय पढ़ने में लगाती थी, इस वज़े से नीलम पढ़ने में बहुत तेज थी, स्कूल में एक्जाम हुए, एक्जाम के बाद रिजल्ट का दिन आया, रिजल्ट वाले दिन क्लास रूम में सोनम ने नीलम से कहा, तुझे पता है नीलम, आज तो क्लास में फरस्ट मैं ही आऊंगी, क्योंकि सुन्दर बच्चे को तो मैडम जादा नमर देती है ना, नीलम, तुझे नहीं आना क्या फरस्ट, मुझे लगता है तू फरस्ट आएगी, लेकिन उपर से नहीं, नीचे से, एक बार फिर सोनम ने नीलम का मजाग बनाया, और हसने लगी, सोनम की बाते सुनकर बाकी क्लास के बच्चे भी हसने लगे, तभी मैडम क्लास में नहीं आई थी, सोनम अपने क्लास में ही नहीं, पूरे स्कूल में फरस्ट थी, ये सुनकर सबके होश उड़ गए, इन सबके बात सोनम मन ही मन सोचती है, और जिस नीलम की बच्ची के कारण मेरी बहुत बेज़ती हुई है, मैं तो इसको बिलकुल नहीं छोड़ने वाली, और उसने नीलम को सबक सिखाने का पूरा मन बना लिया, एक दिन सुबह सुबह नीलम अपने आंगन में एक पेड़ के नीचे बैटकर अकेले ही खेल रही थी, तब ही वहाँ पर सोनम आई और बोली, नीलम, तुम तो पढ़ने में बहुत तेज हो, मुझे लगता है हमें दोस्ती करने नी चाहिए, अगर तुम उसे दोस्ती कर लोगी, तो मैं ये भी माल लूगी, कि मैंने तुम्हारा जो मजाग बनाया था, तुमने मुझे उसके लिए माफ कर दिया, कोई बात नहीं, अग खौती ज़्यादा खतर्नाक जंगल है, अरे पागल, ऐसा कुछ भी नहीं है, मैं वहाँ रोज जाती हूँ, मुझे तो कुछ नहीं हुआ, मेरे साथ मेरी कुछ सहेलिया भी जाती है, उन्हीं भी कुछ नहीं हुआ, तेरी मम्मी ऐसे ही बोलती है, चलना, चलते हैं, नीलम सोनम के साथ जंगल में चली गई अरे ये जंगल तो वाकिब बहुत तराबना लग रहा है तुम यहां कैसे खेल लेती हूं हम तो यहां बहुत मस्ती करते हैं अरे वाँ फिर तो बहुत मज़ा आने वाला है चल नीलम एक गेम खेलते हैं तुम उस पहाड़ी के किनारे आख बंद करके खड़ी हो जा उसके बाद तुपहले खड़ी तो हो फिर बताओंगी नीलम अपनी आखें बंद करके पहाड़ी के ऊपर खड़ी हो गई सोनम थोड़ा सा मुस्कुराई और उसने नीलम को पहाड़ी से धक्का दे दिया नीलम के चीखने की आवाज पुरे पहाडी पर गुंज गई सोनम खुश होकर घर वापस चली गई नीलम पहाडी के नीचे गिरते ही जा रही थी गिरते ही जा रही थी लेकिन कुछ पुशी मिन्टों में वो एक नई दुनिया में पहुच गई वहाँ पर तीन चांद थे तीन चांद को देखकर नीलम हैरान रह गई मैं ठाहा हूँ, मैं मर गई क्या, मचाओ, मचाओ मुझे तभी उन में से एक चांद कहता है तुम घबराओ मत, तुम चांद की दुनिया में हो क्या, चांद की दुनिया? हाँ, तुम हमारी दुनिया में हो, और हम तीनों जादूई चांद है लेकिन मुझे तो जमीन से एक ही चांद दिखता है हम जादूई चांद हैं तुम जो भी मांगना चाहो हमसे मांग सकती हो मैं बहुत काली हूँ और मोटी भी इस वज़ा से सभी बच्चे मेरा बहुत मजाग बनाती है कहते हैं मैं मोटी भैस हूँ अब मैं कहा जाओं मुझसे कोई भी बात नहीं करता हमें तुम्हारे बारे में सब कुछ पता है इसलिए हम तुमें एक वरदान देते हैं कि तुम अभी के अभी बहुत खुबसूरत और पतली हो जाओगी चांद के इतना कहते ही नीलम बहुत खुबसूरत और पतली हो जाती है अरे वाँ मैं तो बहुत खुबसूरत हो गई लेकिन मैं इस दुनिया से घर कैसे जाओंगी मेरी मा मेरा इंतिचार कर रही होंगी तुम चिंता मत करो बस अपनी आखे बंद करो हम तुम्हे तुम्हारे घर छोड़ देंगे नीलम अपनी आखे बंद करती है और अगले ही पल अपने घर पहुँच जाती है घर पहुचने के बाद नीलम अपनी मम्मी को सारी बात बताती है नीलम की मा भी नीलम को देख कर बहुत खुश होती है अगले दिन जब नीलम स्कूल जाती है सारे बच्चे और सोनम उसे देख कर बहुत हैरान हो जाते है तब ही सोनम वहां आती है और कहती है नीलम तु जिंदा है तुझे कुछ नहीं हुआ और तू इतने खुबसूरत कैसे हो गई मैंने तुमसे कहा था ना कि शकल से कुछ नहीं होता मन खुबसूरत होना चाहिए और मेरा मन बहुत खुबसूरत है इसलिए मैं इतने खुबसूरत हो गई और तुम्हारे पहाड़ी से धक्का देने के वावजूत मुझे कुछ भी नहीं हुआ मुझे माफ कर दो बेहन मैं अब तुम्हें कभी माफ नहीं करूँगी मैंने तुम्हें एक बार माफ किया था तुमने मुझे मारने के कोशिश की मैं अब तुम पर बिल्कुल भरोसा नहीं कर सकती नीलम ने सोनम को माफ नहीं किया और अब वो अपने जीवन में हसी खुशी रहने लगी तो मेरे प्यारे दोस्तों कैसी लगी आपको हमारी ये कहानी हमें कॉमेंट करके जरूर बताएं और हाँ दोस्तो अगर आपको हमारी कहानी अच्छी लगी हो तो इसे अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें और अगर आपने अभी तक हमारे चनल को सबस्क्राईब नहीं किया है तो जल्दी से नीचे लाल बिटन दबाकर सबस्क्राईब कर लें और बेल आइकन दबाना ना भूलें तो मिलते हैं फिर किसी नहीं कहानी के साथ तब तक आप लोग अपना खयार रखें धन्यवाद जादूई गुलाब का घर एक शहर में छोटी सी बस्ती में रोशनी अपनी मा जमुना के साथ एक किराई के मकान में रहते थी पिता के गुजर जाने के बाद रोशनी की माने रोशनी को पिता की कमी कभी महसोस नहीं होने दी घर की सारे जिम्मेदारी जमुना ने बखु भी निभाई रोशनी की पढ़ाई और घर का खर्चा चलाने के लिए जमुना गली-गली जाकर सबजियां बेचा करती थी सबजियां बेचकर जो पैसे मिलते उन्हें से उनका घर का गुजारा चल पाता था जमुना बढ़ी लिखी नहीं थी लेकिन वो अपने बीटी रोशने को खोब पढ़ाना लिखाना चाहती थी इसलिए जमुना ने रोशने का एडमेशन एक प्राइबेट स्कूल में करवाया सब कुछ अच्छा चल रहा था एक दिन जमुना सबजी बेचकर घर वापस लोट रही थी तब ये रास्ते में एक तीज रफतार गाड़ी से जमुना का एक्सिडेंट हो गया और उसकी मौके पर ही मृत्यू हो गई अब रोशनी पूरी तरह से अकेले हो गई ऐसे ही धीरे धीरे दिन बीत रहे थे घर में जो थोड़ी बहुत जमा पुन्जी बची थी वो भी धीरे धीरे खतम हो गई अपने आपको जैसे तैसे संभाल कर रोशनी जब स्कूल गई तो टीचर ने उससे कहा रोशनी तुमने दो महिने से स्कूल की फीज जमा नहीं की जल्दी से फीज जमा करो नहीं तो तुम्हारा नाम स्कूल से काट दिया जाएगा मैम मेरी मा अब इस दुन्या में नहीं रही अगर ऐसी बात है तो एक काम करो तुम किसी सरकारे स्कूल में जाकर एडमिशन ले लो हमारे स्कूल के भी कुछ रोड रेगुलेशन है अगर तुम्हारे पास फीज जमा करने के लिए पैसे नहीं है तो तुम स्कूल से बाहर जा सकती हो तभी कक्षा में पढ़ने वाली एक लड़की बोली अरे मैम इसके पास तो खाने के लिए भी पैसे नहीं है ये स्कूल के फेस कैसे भरेगी बिचारी गरीब है ये सुनते ही कक्षा के सभी बच्चे जोर जोर से उसके उपर हसने लगे ये सब देखकर रोशने रोते हुवे घर वापस आ गई तभी वहां घर की मकान मालिक गंगोताई आई और बोली सुन लड़की जल्दी से मेरा घर खाली कर दो तूने पिछले दो महीने से मेरा किराया नहीं दिया है आउंटी आप तो सब जानती हैं मेरे पास पैसे नहीं है मैं जब कमाऊंगी तब मैं आपका सारा पैसा चुका दूँगी मुझे घर से मत निकालिए प्लीज आउंटी जी तूने मुझे पावल समझ रखा है क्या तो मुझे इतने पैसे कहां से लाकर दे देगी और तेरी आगी पिछे भी कोई नहीं है इसलिए जल्दी से मेरा घर खाली करते और किसी अनाताश्रा में जाकर रहले गंगोताई ने रोश्नी की एक न सुनी और उसे घर से निकाल दिया रोश्नी के पास रहने का कोई ठिकाना नहीं था वो दुखी होकर एक पार्क में जाकर बैठकर रोने लगी रोश्नी को भूकी प्यासे दो-तिन दिन बीत गए मैंने दो-तिन दिन से कुछ भी नहीं खाया मुझे बहुत तेज भूक लग रही है अब मैं क्या करूँ परिशान होकर रोश्नी खाने की तलाश में जहां वहां भटकने लगी तबी उसे सड़क किनारे ढाबा दिखाई दिया उसने देखा वहां कुछ लड़के लड़कियां खाना खा रहे थे उनके पास गई और बोली सुनिए मुझे थोड़ा सा खाना दे दीजिए मैं बहुत भूकी हूँ मैंने दो-तिन से कुछ भी नहीं खाया है रोशने के बाद सुन एक लड़का बोला क्या कहा तुझे भूक लगी है खाना चाहिए तुमें जी हाँ मुझे बहुत भूक लगी है तबी उनमें से एक लड़की बोली तो फिर ठीक है हम तुमें पेट पर खाना दे देंगे पहले तुम ज़रा नाच कर दिखाओ हमारा थोड़ा एंटेटेंडमेंट करो हमारा मन और अंचन करो हम बहुत देर से यहाँ वैसे भी बोर हो रहे हैं मजबूरी में भूगी प्यासी रोशने को उनके आगे नाचना पड़ा तभी एक लड़की ने उठकर रोशने को जोर का धक्का दिया तिसे रोशने जमीन पर गिर गई वहाँ बैठे लड़के लड़कियों से देखकर जोर जोर से हसने लगे तभी एक लड़का बोला अरे तुझे तो नाचना भी नहीं आता जा यहां से अब तुझे खाना नहीं मिलेगा अरे रुको मिचारे भूकी है इससे कुछ तुखाने को दो तभी वो लड़का रोशने के आगे एक रोटी फेकते हुए बोला ये ले खा ले एक रोटी बहुत है तेरे लिए अपने इतनी बेज़्जती देखकर रोशने रोते हुए वहां से चली गई तभी रास्ते में रोशने को उसके चाचा विनोध मिले अरे रोशनी वेटी तुम यहां क्या कर रही हो रोशने अपने चाचा को सारी बात बताती है सुनकर बहुत दुख हुआ कि भावी अब इस दुनिया में नहीं है मुझे यह ख़बर पता ही नहीं चली क्योंकि मैं काम के सिलसिले में दो हफ्तों से शहर से दूर गया हुआ था लेकिन तुम हमारे घर क्यों नहीं आई इसलिए अब रोशनी बीटिया हमारे साथ ही रहेगी क्यों जी आपको घर के अनात आश्रम है जो इसे यहां उठा ले आए जाकर इसे किसी अनात आश्रम में छोड़ कर आओ यह तुम कैसी बाते कर रही हो हम इसके अपने हैं अगर इस समय हम इसके काम नहीं आएंगे तो कौन आएगा इसके काम मैं इसे यहां बिल्कुल भी रहने नहीं दूँगी इसे चुप चप यहां से चले जाने के लिए बोल दो वरना मैं अपने दोनों बच्चों को लेकर माई के चली जाऊंगी अपनी पतनी की बात सुनकर विनो दुखी हो गया और कुछ नहीं बोला रोशने ये सब सुनकर चुप चाप वहां से चली गई चलते चलते रोशने घने जंगल में पहुँच गई और भूख की वज़े से जोर जोर से चिलाने लगी कोई मुझे खाना दो मैं बहुत भूखी हूँ मुझे बहुत भूख लगी है प्लीज मेरी मदद करो मुझे खाना दो तब ही वहां से सिंड्रेला पर ही गुजर रहे थी वो रोशने की चलाने की आवाज सुनकर मन ही मन बोली अरे इतने घने जंगल में कौन रो रहा है लगता है कोई परिशानी में है मुझे चल कर उसकी मदद करने चाहिए इतना कहकर चिंड्रेला पर ही रोशनी के पास गई और बोली सुनो तुम इस जंगल में क्या कर रही हो क्या तुम रास्ता भटक गई हो मुझे बताओ तुमारा घर कहा है मैं तुमें तुमारे घर पर पहुचा देती हूँ मेरा कोई घर नहीं है मेरे माता पिता मर चुके है दरासल मैंने कर दिनों से खाना नहीं खाया कोई मुझे खाना नहीं देता सब सिर्फ मेरा वजाख उड़ाते है आप प्लीज मेरी मदद कीजिए थोड़ा सा खाना दे दीजिए मैं बहुत भूकी हूँ रोश्नी की बात सुन सिंड्रेला परी की आँखों में आसु आ गए अच्छा तुम पहले रोना बंद करो तुम पहले ये खाना खालो इतना कहके सिंड्रेला परी अपनी जादी छड़ी से तरह तरह के व्यंचर प्रकट करती है फिर रोश्नी ने पेट भर कर खाना खाया खाना खाकर रोश्नी ने परी का धन्यवाद करते हुए कहा तुम्हारा धन्यवाद परी मैं जहां भी गई मदद मांगने सबने मुझे डाट कर वहां से भगा दिया किसी ने भी मेरी मदद नहीं की, तुम चिंता मत करू, मैं तुम्हारी मदद करूगी। इतना कहके सिंड्रेला परी ने अपने बालों पर लगी गुलाब का फूल निकाला और रोश्नी को देते हुवे बोली। इतना कहके सिंड्रेला परी वहां से गायब हो गई, रोश्नी फिर उस गुलाब के फूल को ले जाकर खुले इस्थान पर रख देती है। देखते देखते वहां एक गुलाब का घर प्रकट हो जाता है, जिसे देखकर रोश्ने खुशी से नाचने लगी। के लिए एक अनात आश्रम खोल कर, साथ ही वो दोबारा से अपने आगे की पढ़ाई करने स्कूल जाने लगी। ऐसे ही रोश्ने के दिन बीत रहे थी, एक दिन रोश्ने स्कूल से घर आ रहे थी, तब ही उसे सड़क पर अपने चाचा चाचे बैठे हुए दिखाई देते हैं। अरे चाचा जी, चाची जी, आप यहाँ इस तरह क्यों बैठे हैं। क्या बताओ रोश्नी बेटा, मेरे कपडो की दुकान में आग लग गई, मेरा सब कुछ बरबाद हो गया, लाखो का करजा चुकाने के लिए मुझे अपना घर भी बेचना पड़ा, अब हमारे पास रहने के लिए भी कोई जगा नहीं है। अरे छोड़ो जी, आप किस भीकारीन को ये सब बता रहे हो, ये हमारे क्या मदद करेगी। चाचा जी, आप मेरे साथ मेरे घर चलिए। रोश्नी के बार-बार कहने पर उसके चाचा और चाची साथ चलने के लिए तयार हो गए। रोश्नी का इतना बड़ा और सुन्दर घर देखकर, उसके चाचा चाची हैरान रह जाते हैं। अरे रोश्नी बेटा, तुम्हारा इतना बड़ा घर, ये कब बनवाया तुमने। रोश्नी अपने चाचा चाची को सारे बात बताते हुए बोली। चाचा, चाची जी, आप इसे अपना है घर समझे, आपको जब तक यहां रहना है, अराम से रहे, आपको यहां कोई भी तकलीफ नहीं होगी रोशनी की बात सुनकर उसकी चाची कामनी को बहुत शर्मिन की महसोस होती है, और उसे अपने किये पर पस्तावा होने लगा रोशनी बेटा, मुझे माफ कर दो, जब तुम्हें हमारी सबसे ज़्यादा जरूरत थी, तब मैंने तुम्हें धक्के मारकर घर से बाहर निकाल दिया था, और आज तुमने हमें रहने के लिए जगा दी, मैं तो माफी के भी काबिल नहीं कोई बात नहीं जाजी जी, आप मेरी अपनी हो, इस घड़ी में यदि मैं आपके काम नहीं आऊंगी, तो कौन आएगा फिर उस दिन के बाद से सबी लोग उस जादी गुलाब के घर के अंदर खुशी-खुशी एक साथ रहने लगी बहुत समय पहली की बात है, हेरपुर नाम गाउं में त्रिशा अपने भाई अंकुश और अपनी मा राधा के साथ रहते थी राधा फल बेचकर अपने दोनों बच्चों का पालन पोर्षन और पढ़ाई लिखाई करवाती थी एक दिन त्रिशा का भाई अंकुश खेर रहा होता है, तब ही वो गिर जाता है, जिससे उसका एक पैर खराब हो जाता है अंकुश को इस हालत में देखकर राधिका और त्रिशा अक्सर उदास रहती थी अंकुश के इलाज के चिंता की वज़े से राधा भी अक्सर बिमार रहने लगी थी जिसकी वज़े से त्रिशा की उपर घर के जिम्मेदारी आ जाती है, त्रिशा अपनी मा से कहती है मा, गाव में फल बेच कर इतने पैसे नहीं होते हैं जिससे हम अंकुष का इलाज करवा सके यहां तक कि हम दो समय का खाना भी ठीक से नहीं खा पा रही है मैं सोच रही हूँ कि मुझे पैसे कमाने के लिए शहर चले जाना चाहिए अगर मैं शहर जाकर किसी के घर में नौकरानी का काम भी करूँगी फिर भी मुझे अच्छे पैसे मिलेंगे बेटी, तु सही कह रही है तुने बिल्कुल सही फैसला लिया है जा और हमारे चिंता बिल्कुल मत करियो मैं अपना और अंकुष का ध्यान अच्छे से रख लूँगी अगली दिन तुरिशा शहर चली जाती है शहर जाकर तुरिशा घर घर जाकर लोगों से काम मांगने लगती है बहुत दिन तक भटकने की बाद भी तुरिशा को कहीं काम नहीं मिलता है त्रिशा सोचने लगती है तीन दिन हो गए है और मुझे कहीं काम ही नहीं मिला है क्या यहाँ पर किसी को लौकराने के जुरत नहीं है क्या मेरी पास थोड़ा बहुत खाना था अब तो बोवी खत्म हो चुका है अब मैं इतने बड़े शहर में कैसे रहूंगी और अगर गाओ खाले हाथ चली गई तो मा को कितना बुरा लगेगा ए भगवान मेरी मदद करो त्रिशा वही खड़े होकर ये सारे बाते सोच रही होती है तभी वहाँ एक बुड़ा आदमी आता है और बोलता है बेटी मुझे बहुत भूख और प्यास लगी है क्या तुम मुझे कुछ खाने के लिए दे सकती हो मेरे पास खाने के लिए तो कुछ नहीं है सर्फ तीन सो रुपे हैं लेकिन कोई बात नहीं आप इन में से सो रुपे ले लो कुछ खा लेना बुड़े आदमी को पैसा देकर तृषा वापस इधर उधर काम ढूड़ने लगती है कुछ देर तक चलने के बाद तृषा को दो छोटे छोटे बच्चे मिलते हैं दोनों बच्चे तृषा से कहते हैं दीदी दीदी अमारी दादी बहुत बिमार है इसलिए हमें उनके लिए दवाई खरीदनी है क्या आप कुछ पैसे दे सकती हो मेरे पास अब सिर्फ दोसों ही बच्चे हैं ये लो इन्हें ले लो और अपनी दादी के लिए दवाई खरीद लेना दीदी क्या आप हमारे साथ हमारे छोटे से गर में चलोगी हम अकेले अपनी दादी को डॉक्टर के पास नहीं ले जा पाएंगी त्रिशो को बच्ची की बात सुनकर बहुत तरस आती है और वो उसके साथ उसके घर चली जाती है त्रिशो के वहाँ जाते ही दोनों बच्चीयां और उसकी दादी एक परी बन जाती है असल में वो तीनों एक परी ही थे तबी निलम परी कहती है बेटी हम ऐसे इंसान की तलास में थे जो बहुत नेक हो क्या तुम मेरी मदद करोगी हाँ बोलिये मैं आपके क्या मदद कर सकती हूँ हम परी लोग की परीयां प्रित्वे लोग पर गरीब लोगों की मदद करने आते हैं लेकिन एक डायन ने हमें यहां कैद कर लिया है इसलिए अब हम इस जोपड़ी से कहीं नहीं जा सकती हैं मैंने तो किताबों में पढ़ा था कि परीयों के पास जादू शक्तियां होती है आपके पास नहीं है क्या हमारी जादू शक्तियां हमारी छड़ी में होती है जब मेरी डायन से लड़ाई हो रही थी तब मैंने अपने जादू जड़ी जादू तीन सेप के घर में छुपा कर रख दी थी सेप के घर? लेकिन कहां पर है ये? यहां थोड़े दूर पर एक घना जंगल है वही पर है तीन सेप के घर मैं अभी यहां से नहीं जा सकती हूँ इसलिए क्या तुम मेरी जादवी चड़ी वहां से ला सकती हूँ? लेकिन मैं जादी सेब के गर के अंदर जाओंगी कैसे? मेरे पास जादी सेब के तीरो घरो की चाबी है और उसमें वही लोग जा सकते हैं जो ने और दूसरों की मदद करने वाला हो त्रिशा नेलमपरी की मदद करने के लिए हां कर देती है हाँ जरूर अब मैं वहाँ जाऊंगी और आपके जादवी छड़ी लेकर आऊंगी तबी निलम परी त्रिशा को जादवी सेप के घर की चाबी देती है चाबी लेकर त्रिशा जादवी तीनों सेप के घर के तरफ चल पड़ती है थोड़ी दिर बाद चलते चलते तριशा जादुई सेप के तीनों घर के पास पहुँच जाते है तριशा को वहा जाते ही पहली सेप की घर बोलती है अगर तुम मेरे घर में आओगी तो तुमें बहुत सारे सोने के सिक्के मिलेंगे जिसे बेचकर तुम माला माल हो जाओगी नहीं नहीं तुम मेरे घर में आओ तुम्हें यहां बहुत सारे पैसे मिलेंगे उससे तुम्हें एक बड़ा सा आलिशान घर बना लेना और पैसों में खेलना दोनों सेब के घर के बोलने के बाद तीसरी सेब का घर बोलती है अगर तुम मेरे घर के अंदर आओगी तो ना ही तुम्हें सोने के सिक्के मिलेंगे और ना ही पैसे लेकिन तुम्हें यहां पर्यों के जादवी छड़ी जरूर मिलेगी अब तुम्हारे हाथ में हैं तुम पर्यों के मदद करना चाहती हो या खुद अमीर बनना चाहती हो मुझे पैसों के बहुत ज़्यादा जरुरत है लेकिन फिर भी मैं पैसे नहीं लूँगी और पर्यों के मदद करूँगी क्योंकि परिया अभी बहुत परिशानी में है इसलिए मुझे उनकी मदद करनी चाहिए त्रिशा की इतना बोलती ही पहली और दूसरी सेप की घर बोलती है त्रिशा तुम बहुत अच्छी हो तुम कभी लालच नहीं करती हो तुम्हारा ऐसा भेवार देखकर हम सब बहुत खुश हुए हाँ इसलिए तुम्हारी उदारता देखकर हम दोनों तुम्हें सोने के सिक्के और पैसा देना चाहते हैं इतना कहकर दोनों सेप की घर त्रिशा को सोने के सिक्के और पैसे दे देती है उन दोनों का धन्यवाद करके, त्रिशा तीसरे सेब के घर के अंदर जाती है, और परियों के जादी छड़ी ले लेती है, और परियों के पास जाकर उन्हें दे देती है नीलम परी खुशी से कहती है सच में तुम बहुत अच्छी हो जिस तरह पहले और दूसरे सेव ने तुम्हें धन दौलत का लालस दिया अगर तुम्हारी जगा कोई भी होता तो धन दौलत के लालस में आ जाता लिकिन तुम नहीं आई तरिशा अगर तुम चाहो तो मेरे से अपनी कोई इच्छा मांग सकती हूँ परी आप बस मुझे मेरे घर पहुँचा दीजी तरिशा के इतना कहती ही परी अपनी जादी छड़ी घुमाती है और तरिशा अपने घर पहुँच जाती है त्रिशा को अचानक देखकर राधा और अंकुष बहुत खुश होते हैं त्रिशा मेरी बच्ची आ गई तू इतने सारे सोने के सिक्खे और पैसे तुझे किसने दिये राधा के इतना कहते ही त्रिशा पीछे हुई सारी बाते अपनी मा और भाई को बताती है उसके बाते सुनकर अंकुष और राधा बहुत खुश हो जाते हैं त्रिशा अपने भाई से कहती है अंकुष अब मैं तेरे पैरो का इलाज शहर के एक बड़े से ऑस्पिटल में करवाऊंगी वहाँ पर तेरे पैरो का इलाज बहुत अच्छे से होगा अगले दिन त्रिशा अपनी मा और भाई को शहर लेकर जाती है शहर में त्रिशा अंकुष के पैरो का इलाज एक बहुत अच्छे होस्पिटल में करवाती है अंकुष एक महिने में पूरी तरह से ठीक हो जाता है त्रिशा के पास बहुत सारे धन दोलत थे जिससे वो शहर में एक अपनी बड़ी सी बुटिक खोल लेती है और अपनी मा भाई के साथ एक बड़ी से घर में हसी खुशी रहने लगती है परी की नई जादूी फ्रॉक सोना परणाम के एक गाउ में काव्या अपने माता पिता के साथ रहती थी उसके पिताजी मुकेश एक्सिरेंट होने की वज़ा से अपाहिज हो गए थे काव्या की मा सीता लोगों के यहां काम करके घर का गुजारा किया करती थी एक दिन मुकेश को बहुत प्यास लगी थी इसलिए मुकेश पानी पीने के लिए बैट से नीचे उतर रहा था कि तबी वो जोर से जमीन पर गिर गया और बहुत जोर जोर से चिलाने लगा उसकी आवाज सुन सीता वहां आ जाती है अजी अब कैसे नीचे गिर गए? सीता मुझे बहुत प्यास लगी थी तुम मुझे आवाज लगा देते? आपको उठने की क्या जरुवत थी? आखिर मैं कब तक तुम्हें ऐसे तकलीफ देता रहूंगा सीता? उसके बाद सीता मुकेश को उठाकर बैट पर बैठाती है सीता की नजर उसके सर पर लगे चोट पर पढ़ती है आगे साब को कुछ भी चाहिए होगा तो आप मुझे आवाज लगाएंगे अगर मैं काम पर रहूंगी तो आप काव्या से कह दीजेगा लेकिन आप खुद नहीं उठेंगी और अपना काम करने चली जाती है तबी थोड़े देर बाद कॉले से काव्या घार आ जाती है अपने पिताजी के सर पर चोट देखकर वो अपने पिताजी से कहती है पिताजी यह आपके सर पर चोट कैसी लगी बेटी मैं पानी पीने के लिए नीचे उतर रहा था तो मैं गिर गया चोटी से चोट है बेटा, ठीक हो जाएगी पिताजी, अब खुद का थोड़ा भी ख्याल लहीं रखते अपने ख्याल रखा कीजिए इतना कहकर काव्या मुकेश के गले लग जाती है उसके बाद वो अपने कमरे में चली जाती है उसे दिन रात को काव्या सोचती है अगर मैं काम करूँगी तो मा को भी मदद हो जाएगी मैं कल ही जाकर जॉब ढूनती हूँ मन में ऐसा सोचकर काव्या सो जाती है और दूसरे दिन काव्या कॉलेज चली जाती है कॉलिज खत्म हो जाने के बाद काव्या बाहर निकलती है वो नौकरी की तलास में इधर उधर घूमने लगती है किता भी उसकी लजरे किराने की दुकान पर पड़ती है उस दुकान के सामने एक प्लेट लगी हुई थी प्लेट पर लिखा था यहां काम के लिए लड़के लड़कियों के जरूरत है यह देखकर काव्या बहुत खुश हो जाती है काव्या उस दुकान में जाकर दुकान वाले से कहती है अंकल क्या यहां काम के लिए लड़कियों के जरूरत है हाँ, लेकिन हमको पड़ी लिखी लड़की चाहिए अंकल, क्या मैं यहाँ काम कर सकती हूँ मैं कॉलेज पे जाती हूँ मैं कॉलेज जाने से पहले और बात में यहाँ काम कर दिया करूँगी ठीक है, लेकिन तुम्हें काम सीखना पड़ेगा अंकल आप मुझे बस एक बर समझा दीचेगा बात में मैं खुद कर लूँगी और हाँ तुम्हें महीने का छे हजार पकार मिलेगा ठीक है अंकल मैं कल से काम पर आ जाओंगी इतना कहकर काव्या वहाँ से चली जाती है थोड़ी देर बात काव्या अपने घर आ जाती है और अपनी मा से कहती है मा मैं तुम्हारी लिए खुशकबरी लाई हूँ क्या हुआ काव्या आज बड़ी खुश लग रही हो तुम मा मैंने कॉलेज के साथ सा जॉब करने का भी डिसिजन लिया है जिससे तुम्हें थोड़ी बहुत मदद भी हो जाएगी मेरी बच्ची तुम्हें ये सब करने की कोई जुरत नहीं है नहीं मा अपसे मैं भी तुमारी मदद कर दिया करूंगी जिससे तुम पिताजी पर ज़्यादा ध्यान दे पाओगी और वैसे भी मा मैंने काम ढूंट लिया है मैं कल से ही काम पर जाने वाली हूँ इतना केकर काव्या खाना खाकर सो जाती है अगले दिन सुबा उटकर काव्या अपने काम पर जाने के लिए घर से निकल जाती है थोड़ी दिर बाद वो किराने की शॉप पर पहुँच जाती है आप मुझे बस एक बर समझा दीजिए बाद में मैं कर लूँगी दुकान वाला काव्या को डाटा कैसे सेव करते हैं सिखाता है और थोड़ी देर के लिए घर चला जाता है उसके बाद काव्या अपना काम मन लगा कर करती है वो सब नई चीजे सीखती है उसके बाद वो दु पैर के समय काव्या कोलेज जाने के लिए निकलती है तभी दुकान वाला काव्या से कहता है आने में ज़्यादा देर मत करना नहीं तो काम से निकाली जाओगी अंकल मैं बस तीन खंटे के लिए कोलेज जाओंगी मैं मेरा लेक्चर खतम करके चल्दी आ जाओंगी ठीक है अगर लेट हुई तो तंखा कम मिलेगी ठीक है कहकर काव्या कॉलेज चली जाती है कॉलेज में जाकर काव्या अपने क्लासेज अटैंड करती है और फिर से दुकान में काम करने आ जाती है उसका आज का दिन तो बहुत अच्छा गया था उसके बाद वो शाम को घर आ जाती तब ही सीता काव्या से कहती है आगे बेटी तुम आज का पहला दिन कैसा रहा मा आज का पहला दिन बहुत अच्छा रहा मैं बहुत थक गई हूं खाना खाकर सो जाती हूं उसके बाद काव्या खाना खाकर सो जाती है अब हरोज काव्या समय पर काम पर जाया करती थी उसके का कप्रती पीप लगण देख और एक सीखने की कहता है था कि मैं वक्ष का बहुत पावन्ध हूं आज अगर तुम् मेर aspect तो जोड़ी नहीं होती इस समय मेरी सिर्वे,कभी बंध नहीं होती है। ौर आज फूरी होती इसी वज़ज ऐसे चोरों तुम आज एक गंटा लेट आई हो और उपर से जुवान लड़ा रही हो तुम जैसी गरीब लड़की को दुकान पर रखना ही मेरी गलती है तुम कल से काम पर मताना मुझे ऐसे लोगों की कोई जरूरत नहीं है एसा कहकर दुकानवाला काव्या को वहाँ से चले जाने के लिए कहता है काव्या वहाँ से घर के तरफ आने लगती है अब क्या किया जाए उसे कुछ समझ ही नहीं आ रहा था वो सड़क किनारे बैठ कर रोने लगती है तुम ही तो मेरी परिस्तिती पता है ना भगवान लेकि मुझे जॉब मिली थी अब मैं अपने घर में क्या बोलूँगी ऐसा सोसते सोसते काव्या बहुत रोने लगती है तभी उसके सामने एक परी प्रकट होती है काव्या आप कौन मैं परी हूं मुझे तुम्हारी परिशानियों के बारे में सब कुछ पता है मैं तुम्हें एक नई जादवी फ्रोग देती हूं तुम उस जादो है को लेकर सीधा घर चली जाती है काव्या फ्रोक पहन कर देखती है अरे वाह ये फिरुक तो जादूई होने के साथ सब दिखने में भी बहुत सुन्दर है उसी ट्रेस को पहन कर काव्या सो जाती है जब उसकी मा उसे खाना खिलाने के लिए पोशती है तो उसको सोता देख उसकी मा सोचती है ये लड़की भी ना बिना खाना खाय सो गई सुबा जल्दी उठकर इसे खाना दे दूँगी इतना सोचकर उसकी मा वहां से चली जाती है सुबा जब काव्या उठती है तो वो सोचती है अगर मुझे एक महीनी की सैलरी मिल जाती तो मैं मा की मदद कर पाती लेकिन मेरा तो काम ही छूट गया तभी काव्या के सामने कुछ पैसे प्रकट हो जाते है अरे ये पैसे कहां से आई अच्छा मैंने तो परी की दी हुए जादूई ने ड्रेस पहनी है न मैं तो भूली गई थी कि ये फ्रॉक तो जादूई है मेरी मदद करने के लिए तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया जादूई फ्रॉक कि तभी वहाँ पर काव्या की मा आती है वो कहती है बेटी ये तेरे पास नई फ्रॉक कहां से आई मैंने तो तुझे कोई नई फ्रॉक नहीं दिलवाई इतना कहते ही उसके पिता की टांगे ठीक हो जाती है ये देखकर पूरा परिवार खुश होता है अब काव्या परी की दी हुई जादूई नई फ्रॉक की वज़ा से अपनी सारी परेशानिया दूर कर लेती है और अपने परिवार के साथ एक अच्छा जीवन व्यतीत करने लगती है